कॉंग्रेस एक और अपनी अंदुरूनी कला से जूज रही है तो दूसरी और बीजेपी से पार्टी की लड़ाई है यही वज़ाए कि हर्चनाव में कॉंग्रेस को मात खानी पढ़ रही है कॉंग्रेस आलकामान को समझ नहीं आ रहा है कि करे तो क्या करे इसी बीच कॉंग्रेस ने जनता को विश्वास दिलाने के लिए भारत जोडो यात्रा की शुरुआत की है कॉंग्रेस कन्या कमारे से कश्मीर तक भारत जोडो यात्रा कर रही है ऐसे में राहूल गाधी 3570 किलो मीटर की यात्रा करेंगे वहीं यात्रा के दौरान राहूल गाधी बीजेपी पर हमला बोलने में पीछे नहीं अट रहे हैं राहुल ने कहा कि बीजेपी सरकार की सोच अंग्रेजो जैसी है वहीं राहुल गाधी E.D. और C.B.I. की कारवाई को लेकर भी सवाल उठाते नजर आए इस दोरान राहुल गाधी का दर्द भी छलकाया राहुल ने कहा कि कॉंग्रेज ने यात्रा के शुरुआत की लेकिन न्यूज चैनल्स कॉंग्रेज की यात्रा ना दिखा कर दिन भर प्रधान मंत्री मोदी को दिखाते हैं राहुल गाधी ने कहा कि कॉंग्रेस की निताओं को न्यूस चैनल्स नहीं दिखाते इसलिए कॉंग्रेस भारत जोड़ो यात्रा कर रही है राहुल गाधी के सियात्रा में महत्पूर्ण बात ये है कि उनकी यात्रा उन राज्यों से नहीं गुजरेगी जाएं साल विधान सवाचुनाव होने है राहुल गाधी की यात्रा बिहार जारखन जैसे राज्यों से नहीं गुजरेगी जबकि कॉंग्रेस इन राज्यों में सरकार का हिस्सा है भारत जोडो यात्रा के जरिये राहुल गाधी 372 लोग सवा सीटों पर फोकस करने की रणनीत के तहत जमीन पर उतरे हैं एक तरब कॉंग्रेस छोड़ चुके निता सवाल उठा रहे हैं तो दूसरी तरब बीजेपी लगातार कॉंग्रेस पर हमला कर रही है बीजेपी का कहना कि कॉंग्रेस मुक्त भारत का भियान जोरो पर चल रहा है जिस कॉंग्रेस पार्टी को जनता नकार चुकी है उस कॉंग्रेस पार्टी के निताब भारत जोडो यात्रा कर रहे हैं वहीं कॉभ्रेस पार्टी की सियातरा पर असम के मुख्यमंत्री ने जबर्तस थमला बोला है असम के मुख्यमंत्री ने downtime को भारत की नहीं बाल्की पाकिस्तान में यातरा करनी चाहिए जिससे लोगों को एक ऐसा भारत मिले जो विभाजन से पहले अविभाजित था वहीं असम के मुख्यमंतरी ने कॉंग्रेस और राहुल गाधी को नसीहत दी की राहुल गाधी को ये सब छोड़ कर अखंड भारत के लिए काम करना चाहिए समय में कोई एपोलोजी है कि मेरा नाना ने घरबर करके गया था या पंडित नेहरु का समय में जो हुआ ठाओ होना नहीं सहीए था अगर उनका मनन्मे रिग्रेद है तो भारत जोरो अभी भारत का तेरीटेरी में करके कोई फाइड़ां नहीं है आप पाकिस्तान को जोडने का कोशिस कीजिए बंगलादेश का जोडने का कोशिस कीजिए और अखंडा भारत के लिए प्रसेस्ता कीजिए अगर आपका मन में कोई कि रिग्रेद हो पार्टीशन के लिए वही कॉँगरेश की आत्रा और असमकी सीम के बयान के बाद राचनीद गर्मा गई है ऐसे में हेमन्द विस्व सर्मा ने कॉँगरेश की आत्रा पर सवाल उठा कर मन्शा जाहिर कर दी है कि कॉँगरेश को किसी भी मुद्दे पर बीज